Welcome दोस्तों, आज 21 जनवरी 2023 शनिवार का दिन हो गया है। आज के मुख्य समाचार, बड़ी खबरें, देश और दुनिया का ताजा अपडेट लेकर हाजिर हो चुके हैं। सभी खबरें बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। अलग अलग राज्यों की ओर से, सरकारों की ओर से बड़ी काम की खबरें आई है। वीडियो को आप पूरा ध्यान से आखिर तक जरूर देखते रहिएगा। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर। आज इक्कीस जनवरी को साल की पहली शनि अमावस्या है, मौनी अमावस्या है और ये साल दो हज़ार तेईस की पहली शनि अमावस्या और आज के दिन तीस साल बाद खप्पर योग भी बना है, जो कि शनि की साढ़े साती और ढैया से परेशान लोगों के लिए काफी ज्यादा शुभ है। खप्पर योग में शनि के उपाय करने से कष्टों से मुक्ति मिलती है। शनि अमावस्या के दिन स्नान करने के बाद शनिदेव की पूजा अवश्य करनी चाहिए। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार आज के दिन मनु ऋषि का जन्म हुआ था और मान्यताओं के अनुसार मौनी अमावस्या के दिन गंगा नदी का जल अमृत के समान हो जाता है और इस दिन गंगा जल में देवताओं का वास होता है, इसलिए इस दिन गंगा स्नान करना बहुत ही ज्यादा शुभ माना जाता है। वैसे तो आप गंगा स्नान कभी भी कर सकते हैं, लेकिन आज का दिन काफी ज्यादा और भी विशेष माना गया है। मौनी अमावस्या तिथि का आरंभ 21 जनवरी शनिवार सुबह छह बजकर सत्रह मिनट से प्रारंभ हो जाएगा, जो 22 जनवरी को तड़के दो बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। उदय तिथि के अनुसार मौनी शनिचरी अमावस्या है, इसलिए इसे 21 जनवरी आज ही मनाया जाएगा। माघ महीने के कृष्ण पक्ष में आने वाली अमावस्या को मौनी या माघ अमावस्या कहा जाता है। धार्मिक ग्रंथों में ऐसा भी बताया गया कि शनिवार को पड़ने वाली अमावस्या काफी ज्यादा शुभ फलदायी होती है। मतलब दोस्तों, इस तिथि पर तीर्थ स्नान और दान का कई गुना पुण्य फल मिलता है। मौनी अमावस्या के दिन नदी, सरोवर या पवित्र कुंड में स्नान करना चाहिए और इसके बाद फिर सूर्यदेव को अर्घ्य देना चाहिए। और आज के दिन व्रत का संकल्प लेने के बाद मौन रहने का प्रयास भी करना चाहिए और आज के दिन भूखे व्यक्ति को जरूर भोजन अवश्य कराएं। साथ ही माघी अमावस्या के दिन आज अनाज, वस्त्र, तिल, आंवला, कंबल, पलंग, घी और गौशाला में गाय के लिए भोजन का दान भी जरूर करना चाहिए। मान्यताओं के मुताबिक माघ अमावस्या पर पितृ का तर्पण करने से उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। वही मान्यताएं हैं कि मौनी अमावस्या का व्रत करने मात्र से ही अकाल मृत्यु भी टल जाती है। मौनी अमावस्या के दिन ग्रहों की शुभ स्थिति होने के कारण हर्षण, भारती, सत्कीर्ति और वरिष्ठ नाम के दुर्लभ राजयोग भी बन रहे हैं। आप सभी दोस्तों और मित्रों को ढेर सारी शुभकामनाएं। मां गंगा का आशीर्वाद आप सभी दोस्तों और मित्रों को मिलता रहे। मां गंगा के लिए इस वीडियो पर एक लाइक और शेयर का बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों, खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। पहलवानों का धरना खत्म हो गया। खेल मंत्रालय जांच समिति का गठन करेगा। चार हफ्ते में जांच पूरी करेगी कमेटी। तब तक फेडरेशन का काम बृजभूषण नहीं देखेंगे। डब्ल्यूएफआई और पहलवानों के बीच जारी विवाद में खेल मंत्री के आवास पर पहलवानों की मंत्री और अफसरों के साथ बैठक हुई है। खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि बैठक में निर्णय लिया गया कि एक जांच समिति का गठन होगा। वहीं दिल्ली में अगले हफ्ते शुरू होगा बारिश का दौर। मौसम विभाग ने एक बार फिर अपडेट जारी किया है। उत्तर भारत के राज्यों को शीतलहर से राहत तो जरूर मिल गई है, लेकिन उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में बारिश लोगों को परेशान कर सकती है। मौसम विभाग ने कहा कि अगले हफ्ते से ही देश की राजधानी दिल्ली में बारिश का दौर शुरू हो जाएगा। दिल्ली में तेईस से छब्बीस जनवरी के बीच बारिश देखने को मिल सकती है। रक्षा मंत्रालय ने मोबाइल टावर लगाने के नियमों को अब और भी आसान किया है। ग्राहकों को बेहतर नेटवर्क मिल पाएगा।
रक्षा मंत्रालय ने दूरसंचार मंत्रालय द्वारा 2016 में अधिसूचित राइट ऑफ वे नियमों के अनुरूप अपने क्षेत्र में मोबाइल टावर, ऑप्टिकल फाइबर और अन्य दूरसंचार अवसंरचना उपकरण लगाने के नियमों में अब ढील दे दी है। गति शक्ति पोर्टल पर 19 जनवरी को अपलोड किए गए नए नियमों की एक प्रति ने फरवरी 2018 में जारी सैन्य स्टेशनों या छावनियों में संचार नेटवर्क का विस्तार करने के लिए साझा संचार टावर और अन्य दूरसंचार बुनियादी ढांचे को बदल दिया है। छावनी क्षेत्रों में और उसके आसपास रहने वाले निवासी भी 5G service का लाभ उठा पाएंगे। वहीं बड़ी खबर आ रही है, दूध में मिलावट के फर्जी दावे पर सरकार की सफाई, WHO ने भी रिपोर्ट खारिज की है। यानी केंद्र सरकार ने गुरुवार को उस मीडिया रिपोर्ट को झूठा करार दिया जिसमें यह दावा किया गया था कि WHO की ओर से एक रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें सरकार से कहा गया कि क्या दूध और क्या उत्पादों में मिलावट की तुरंत जांच नहीं की जाती है और इस कारण 2025 तक सत्तासी प्रतिशत नागरिक कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों से पीड़ित होंगे। लेकिन आपको बता दें, मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय ने एक आधिकारिक बयान में कहा कि सरकार उपभोक्ता को सुरक्षित और अच्छी गुणवत्ता वाले दूध की आपूर्ति के लिए हर संभव कदम उठा रही है। देश और दुनिया में कोरोना का खतरा लगातार बरकरार है। जापान में एक दिन में 425 लोगों की जानें चली गई। भारत में बीते 24 घंटे में 145 नए मामले सामने आए हैं। बिहार से जुड़ी अपडेट खबर है, जाति आधारित गणना के लिए पहले चरण में घरों को नंबर देने का काम लगभग पूरा हो गया है। अब जाति पूछी जाएगी। नंबर दिए जाने का काम सत्तानवे से अट्ठानवे प्रतिशत तक हो गया है। जाति आधारित गणना के तहत जाति एवं अन्य जानकारी हासिल किए जाने का काम सोमवार से विधिवत आरंभ होने की उम्मीद है। आगे बढ़ते बड़ी खबर, सुप्रीम कोर्ट से बिहार सरकार को बड़ी राहत मिली है। जातीय जनगणना के खिलाफ सभी याचिकाएं खारिज हो गई हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बिहार में जाति आधारित जनगणना कराने के बिहार सरकार के फैसले को चुनौती देने वाली विभिन्न याचिकाओं पर विचार करने से इंकार कर दिया है। कोर्ट ने याचिकाकर्ताओं को संबंधित हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाने और कानून के अनुसार उचित कदम उठाने की अनुमति दी है। वहीं कोरोना का ये नया वेरिएंट और भी ज्यादा खतरनाक मचा रहा तबाही। WHO ने क्या बात कही है ये आपको बताते हैं। कोरोना का कहर इस वक्त दुनिया के कई देशों में अभी भी बना हुआ है। चीन में कोरोना से हाहाकार मचा हुआ है। इसके अलावा चीन के साथ ही अमेरिका और अन्य देशों में भी ये तबाही मचा रहा है। और इसी बीच कोरोना का एक नया वेरिएंट एक्स बी बी दशमलव एक दशमलव पांच और भी ज्यादा खतरनाक बताया जा रहा है। अमेरिका के जो बयासी प्रतिशत मरीज है वो इसी वेरिएंट के हैं। भारत में भी 26 लोगों में इस वेरिएंट की पुष्टि हुई है। इस तरह की अपडेट्स खबरें आप लोगों ने देखी होगी। रेल यात्रियों के लिए बड़ी राहत की खबर है। वंदे भारत एक्सप्रेस 23 जनवरी से बोरीवली स्टेशन पर भी रुकेगी। 2 मिनट का स्टॉपेज होगा। ट्रेन संख्या बीस नौ सौ एक ऑब्लिक बीस नौ सौ दो Mumbai central Gandhinagar capital Vande Bharat express को 23 जनवरी से ही बोरीवली स्टेशन पर एक्स्ट्रा ठहराव दिया जाएगा और इस ठहराव के कारण कुछ स्टेशनों पर वंदे भारत के समय में भी बदलाव किया जा रहा है। 30 मई 2023 से यह ट्रेन बुधवार को छोड़कर हफ्ते में सभी दिन चलेगी। मध्य प्रदेश से जुड़ी खबर, भोपाल में आज से ही शुरू होगा अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव। सीएम शिवराज सिंह चौहान उद्घाटन करेंगे। भोपाल के मौलाना आजाद राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान में शनिवार से ही 24 जनवरी तक आठवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2022 का आयोजन किया जाएगा। हरियाणा के सभी लोकसभा क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी की बड़ी रैली 29 जनवरी को सोनीपत में अमित शाह 29 जनवरी को अमित शाह दोपहर से शाम तक हरियाणा में रहेंगे और इस दौरान वे रैली को संबोधित करने के साथ साथ एक तीर्थ स्थल का दर्शन भी करेंगे और एक लोकसभा के कार्यकर्ताओं की बैठक भी लेंगे।
राम सेतु से जुड़ी याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई, केंद्र सरकार ने कहा इसे राष्ट्रीय धरोहर घोषित करने की प्रक्रिया जारी है। केंद्र सरकार ने गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट में बताया कि संस्कृति मंत्रालय में राम सेतु को राष्ट्रीय विरासत स्मारक घोषित करने की प्रक्रिया चल रही है। काम की खबर आ रही है, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को अब महंगा पड़ेगा फर्जी रिव्यू करना, सरकार ने सख्त नियम बनाया है। अगर आप भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है तो जान लीजिएगा किसी भी तरह का फर्जी रिव्यू करना आपको महंगा पड़ सकता है। सरकार ने इसके लिए कुछ सख्त नियम बनाए हैं, जिसके चलते सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को भारी जुर्माना भी देना पड़ सकता है। इंस्टाग्राम रील हो या फिर यूट्यूब शॉर्ट्स या फिर फेसबुक वीडियो और पोस्ट, अगर आप सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और किसी भी तरह के प्रोडक्ट रिव्यू या गाइडेंस देकर आप पैसा कमाते हैं तो अब आपको गलत या फर्जी रिव्यू करना महंगा पड़ सकता है। सरकार ने गाइडलाइंस जारी की है जिसमें भारी जुर्माने का प्रावधान बनाया गया है। मध्य प्रदेश में अब घर बैठे ही कर पाएंगे अपनी प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री। पंद्रह अगस्त के पहले योजना शुरू करने की तैयारियां हो रही है। यानी मध्य प्रदेश में अब नागरिकों को घर बैठे ही अपनी संपत्ति की रजिस्ट्री की सुविधा दी जाएगी और ऐसे में अब सब रजिस्ट्रार कार्यालय जाने के झंझट से भी मुक्ति मिलेगी। राज्य सरकार ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है और इसके लिए एक नया सॉफ्टवेयर भी बनाया जा रहा है। ये व्यवस्था आधार कार्ड पर आधारित होगी और घर बैठे प्रॉपर्टी रजिस्ट्री की सुविधा देने की योजना का शुभारंभ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान करेंगे। प्रशासनिक सूत्रों के अनुसार पंद्रह अगस्त तक ये व्यवस्था शुरू हो जाएगी। म्यूचुअल ट्रांसफर से जुड़ी खबर आ रही है उत्तर प्रदेश को लेकर। अब साल में दो बार म्यूचुअल ट्रांसफर की सुविधा मिलेगी। उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षकों के लिए इस तरह का आदेश जारी हो गया है। इसके अलावा बुरी खबर है, दोस्त के अकाउंट से अब नहीं चलेगा नेटफ्लिक्स, हर हाल में आपको भुगतान करना ही होगा। भारत में उपलब्ध ओटीटी सेवाओं में से नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन सबसे महंगा है और यही वजह है कि ढेरों ऐसे यूजर्स है जो किसी दोस्त या रिश्तेदार का नेटफ्लिक्स अकाउंट इस्तेमाल करते हैं। हालांकि अब ऐसे यूजर्स के लिए ये अच्छी खबर नहीं है, उन्हें हर हाल में नेटफ्लिक्स के लिए भुगतान करना ही होगा। साल दो हज़ार तेईस की पहली तिमाही में नेटफ्लिक्स भारत में पासवर्ड शेयरिंग से जुड़े नए नियम लागू करने जा रही है। बड़ी राहत आ रही है, अब किस्तों में जमा कर सकेंगे बिजली बिल। इस राज्य में यह बड़ा ऐलान हुआ है। मध्य प्रदेश की विद्युत वितरण कंपनी अपने उपभोक्ताओं को एक राहत देने जा रही है। अब भारी भरकम बिल आने पर उपभोक्ताओं को एक साथ राशि जमा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब उपभोक्ता अपनी सहूलियत के अनुसार किस्तों में बिजली का बिल भी जमा कर सकेंगे। पहले किस्त में उपभोक्ता पचास प्रतिशत से कम राशि जमा कर सकेंगे। उपभोक्ता इस सुविधा का लाभ तभी उठा पाएंगे जब उनके बिजली का बिल दो हजार रुपए से ज्यादा आएगा। किस्तों में बिल जमा करने की ये सुविधा सिर्फ घरेलू और कृषि उपभोक्ताओं को दी जाएगी। क्रिमिनल केस लंबित होने पर भी नहीं छीना जा सकता पासपोर्ट रिन्यू का अधिकार। बॉम्बे हाईकोर्ट की यह बड़ी टिप्पणी है। बॉम्बे हाईकोर्ट का कहना है कि पासपोर्ट के रिन्यूअल के अधिकार से केवल पेंडिंग क्रिमिनल केस के आधार पर वंचित करने के लिए पर्याप्त आधार नहीं है। गुजरात की कंपनियां उत्तर प्रदेश में करेंगी अड़तीस हजार करोड़ रुपए का निवेश, बाईस निवेशकों के साथ एमओयू हुआ है। मुकेश अंबानी ने माइक्रोसॉफ्ट और गूगल सीईओ को पछाड़ा है, दुनिया में अब दूसरे नंबर पर है। एशिया के दूसरे अमीर व्यक्ति मुकेश अंबानी के छोटे बेटे की सगाई गुरुवार को हुई थी। वहीं एक और खुशखबर है, दरअसल रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के चेयरमैन को ब्रांड गार्डियनशिप इंडेक्स दो हज़ार तेईस में भारत में पहले और दुनिया में दूसरे पायदान पर रखा गया है। अब नर्सों पर भी बॉन्ड आधारित सेवा लागू होगी। नर्सिंग छात्राओं को एक साल करनी होगी राज्य के सरकारी अस्पतालों में नौकरी। झारखंड में सरकारी कॉलेजों से नर्सिंग की पढ़ाई करने वाली छात्राओं को अब एक साल तक राज्य के सरकारी हॉस्पिटलों में नौकरी करनी होगी। इसके लिए नर्सों को एक बॉन्ड भी भरना होगा। एडमिशन के समय छात्राओं को शपथ पत्र देना होगा और बताना होगा कि वे कोर्स खत्म होने के बाद दस हजार रुपए प्रति महीने जी को बारह हज़ार के मानदेय पर एक साल सरकारी अस्पतालों में सेवा देनी होगी। इसका उल्लंघन करने पर एक लाख रुपए का जुर्माना वसूल होगा और एक साल की सेवा करने के बाद फिर नर्सों को अनुभव प्रमाण पत्र मिलेगा और इसी के आधार पर फिर झारखंड में होने वाली एएनएम और जीएनएम की नियमित नियुक्ति में उन्हें दो अंकों का वेटेज मिलेगा। इस तरह की व्यवस्था इसी सत्र से लागू होने जा रही है। चलिए, बड़ी खबर है, मध्य प्रदेश में किसान भाइयों के काम की खबर आई है। गेहूँ बेचने के लिए एक फरवरी से रजिस्ट्रेशन की सुविधा मिलेगी। मध्य प्रदेश में समर्थन मूल्य पर गेहूँ खरीदी के लिए एक फरवरी से रजिस्ट्रेशन शुरू होने जा रहे हैं। किसान भाई पच्चीस फरवरी तक रजिस्ट्रेशन करा पाएँगे। पंजाब में अत्याचार पीड़ित परिवारों को सहायता मिलेगी। सरकार ने सात करोड़ पैंसठ लाख रुपए मुआवजा राशि जारी की है। दिल्ली नर्सरी एडमिशन लिस्ट 2023 जारी हो गई है। दिल्ली नर्सरी एडमिशन 2023 की पहली मेरिट लिस्ट को जारी कर दिया गया है। दिल्ली शिक्षा निदेशालय की आधिकारिक वेबसाइट पर भी आपको ये लिस्ट मिल जाएगी। वहीं फ्रिज का कंप्रेसर फटने से कमरे में आग लग गई, सामान जलकर खाक हो गया, पड़ोसियों की मदद से आग पर काबू पाया गया। राजस्थान की एक खबर है। बड़ी खबर है, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की घोषणा से राज्य में मौजूद हज़ारों होमगार्ड के चेहरों पर खुशी लौट आई है। इस घोषणा के अनुमोदन में अब ड्यूटी के दौरान घायल या बीमार होने वाले होमगार्ड को ड्यूटी भत्ता दिया जाएगा। इस योजना से लाभान्वित किए जाने वाले होमगार्ड जवानों के लिए कुछ विशेष नियम भी बनाए गए हैं। बड़ी खबर आ रही है, केवीएस केंद्रीय विद्यालय से जुड़ा अपडेट है। टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी परीक्षा की तारीखें जारी हो गई हैं। राजस्थान में दो करोड़ की रिश्वत मामले में गिरफ़्तार एसओजी के एडिशनल एसपी दिव्या मित्तल को शुक्रवार को जयपुर एसीबी द्वारा अजमेर कोर्ट में पेश किया गया। जज ने दिव्या मित्तल को तीन फरवरी तक जेल भेजने के आदेश दिया। डेरा सच्चा सौदा प्रमुख राम रहीम को फिर से पैरोल मिली है। छप्पन दिनों बाद ही चालीस दिन के लिए एक बार फिर से पैरोल दी गई। पैरोल की खबर मिलते ही आश्रम में स्वागत की तैयारियाँ भी शुरू हो गई हैं। हिमाचल प्रदेश से जुड़ी खबर, सीमेंट कंपनियों और ट्रक ऑपरेटरों में गतिरोध के बीच उद्योग मंत्री हर्षवर्धन ने महत्वपूर्ण बैठक ली है। लगातार दूसरे दिन शेयर मार्केट में गिरावट दर्ज हुई, सेंसेक्स दो अंक टूट गया, अठारह के करीब निफ्टी बंद हुआ। जोशीमठ में बारिश और बर्फबारी से लोग परेशान हो गए हैं। घरों में आई दरारें बढ़ने से और भी खतरा बढ़ गया है। वहीं आपको बता दें, भू धसाव के कारणों की पड़ताल करने के लिए जोशीमठ में डेरा जमा चुकी सभी आठ केंद्रीय संस्थानों की विशेष विशेषज्ञों की जो टीम है, दल है, वो अपनी रिपोर्ट एनडीएमए को देंगे और इस एनडीएमए की रिपोर्ट से ही जोशीमठ का भविष्य तय होगा। विशेषज्ञ लगातार जाँच कर रहे हैं कि घरों में दरारें क्यों आ रही हैं। चार्जिंग के दौरान आईफोन में आग लग गई, आग का गोला बनकर मोबाइल फ़ोन फट गया। संयुक्त राज्य अमेरिका से जुड़ी ये खबर है। गणतंत्र दिवस से पहले दिल्ली में चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्थाएँ पुलिस ने गश्त बढ़ा दी है। हिमाचल प्रदेश में छह दिन मौसम खराब रहने की खबर है। चौबीस जनवरी को भारी बारिश और बर्फबारी का अलर्ट भी है। हिमाचल प्रदेश में ताज़ा बारिश और बर्फबारी से शीतलहर बढ़ गई है और प्रदेश में भी छह दिन और मौसम खराब रहने का पूर्वानुमान है। छब्बीस जनवरी तक मौसम खराब बना रहने के आसार हैं। हालाँकि इक्कीस और बाईस जनवरी को निचले और मैदानी भागों में मौसम साफ़ रहने की संभावना है। चौबीस जनवरी के लिए मध्य और उच्च पर्वतीय जिलों में भारी बारिश और बर्फबारी का येलो अलर्ट जारी हुआ है, जबकि निचले और मैदानी भागों के लिए तेईस और चौबीस जनवरी को ओलावृष्टि और अंदर चलने का येलो अलर्ट जारी हुआ है। दिल्ली हाईकोर्ट ने स्पष्ट किया कि स्कूल प्रशासन फ़ीस नहीं चुकाने के आधार पर छात्रों को परीक्षा देने या कक्षाओं में भाग लेने से नहीं रोक सकते हैं। Uttar Pradesh board high school परीक्षा के लिए जरूरी निर्देश भी जारी हो गए हैं। ओएमआर सीट में हुई गलती तो फिर अंक काटे जाएंगे। वहीं किसान भाइयों के लिए वैज्ञानिकों ने बैंगन की एक नई किस्म ईजाद की है। कम लागत में बम्पर पैदावार मिलेगी। सब्जी की खेती करने वाले किसान भाइयों के लिए खुश खबर है। महाराष्ट्र की company Bejo Sheetal seeds private limited ने जनक और बीएसएस सात सौ तिरानवे नामक पहली फिलियल जनरेशन हाइब्रिड बैंगन की किस्मों का इजाद किया है। उज्जैन से जुड़ी खबर है, उज्जैन महाकाल आने वाले श्रद्धालुओं के लिए नई सुविधा, जल्द ही भस्म आरती एक्सप्रेस बस सेवा की सुविधा मिलेगी। महाकाल लोक एक्सप्रेस के नाम से तीस बसें संचालित की जाएगी, जो मंदसौर के पशुपतिनाथ मंदिर, ओंकारेश्वर, देवास माताजी मंदिर और अन्य प्रमुख शहरों को उज्जैन से जोड़ेगी। साथ ही अपडेट खबर है, यूपीआई ट्रांजैक्शन की लिमिट हुई तय, अब दिन में इतने ट्रांजैक्शन ही कर पाएंगे। एनपीसीआई के नियमों के अनुसार आप एक दिन में यूपीआई के जरिए अधिकतम एक लाख रुपए का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। इसके साथ ही ये सीमा एक bank से दूसरे bank में अलग अलग हो सकती है। यदि आपके पास एक से अधिक bank अकाउंट है तो आप अपनी डेली ट्रांजैक्शन लिमिट को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि एक नंबर के चार खातों में जुड़े होने में सब में बराबर की लिमिट मिलती है। इसके साथ ही अगर आप अपने एक ही खाते से दूसरे खाते में पैसे भेजते हैं तो ये आपकी लिमिट में काउंट नहीं होता है। साथ ही मर्चेंट पेमेंट को आपके खाते की लिमिट के साथ नहीं जोड़ा जाता है। फाइजर वैक्सीन को लेकर इस वक्त बड़ी सनसनी भरी खबरें चल रही है। आपको बता दें, विश्व आर्थिक मंच यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में मीडिया के सवालों पर फाइजर के सीईओ एस एस दिखाई दिए। टीके के प्रभाव को लेकर उनसे प्रश्न पूछे गए थे। अब इस खबर के बारे में विस्तार से जानकारी आपको गूगल करके देखनी पड़ेगी। लेकिन फाइजर वैक्सीन को लेकर जो चौंकाने वाली खबरें हैं वो बहुत ही वास्तव में हैरान कर देने वाली है। बड़ी खबर आ रही है, gold price today, silver price today update से जुड़ी जानकारी। शुक्रवार सुबह सोने का भाव छप्पन हजार नौ सौ नब्बे रुपए प्रति दस ग्राम पर रहा। वहीं चांदी का भाव अड़सठ हजार पांच सौ नौ रुपए प्रति किलोग्राम पर रहा। आइए दोस्तों बात कर लेते हैं Weather न्यूज एंड एनालिसिस। संपूर्ण भारत का आज 21 जनवरी 2023 का मौसम पूर्वानुमान। मौसम की जानकारी का ताजा अपडेट आ चुका है। स्काईमेट Weather अपडेट के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान पश्चिमी हिमालय पर हल्की से मध्यम बरसात और हिमपात के साथ साथ कुछ स्थानों पर भारी बरसात भी हो सकती है। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश के दक्षिणी तट और उत्तरी तटीय तमिलनाडु के कुछ इलाकों में हल्की बरसात देखने को मिल सकती है। वहीं उत्तर पश्चिम और मध्य भारत में न्यूनतम तापमान में और वृद्धि हो सकती है। आज के मुख्य समाचार अपडेट में फिलहाल बस इतनी खबरें। अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।